नमस्कार, arise news में आपका स्वागत है। तो पेश है आज की अहम खबरें।
बिहार में इस बार कुल 11 चरणों में पंचायत चुनाव होने हैं। प्रथम चरण के चुनाव के लिए 24 सितंबर को मतदान हो चुका है। बाकी चरणों के चुनाव के लिए राज्य चुनाव आयोग ने कमर कस ली है। इसी के साथ प्रत्याशियों का चुनाव प्रचार भी तेज हो गया है। लेकिन इस बार के पंचायत चुनाव में मतदाताओं का मूड बदला हुआ है। वो विकास के साथ ही प्रत्याशियों के चाल चरित्र को भी अहमियत दे रहे हैं। arise news विभिन्न पंचायतों में सर्वे कर प्रत्याशियों के साक्षात्कार दिखा रहा है, ताकि जनता को उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिल सके, ताकि वो अपने भावी नुमाइंदों के बारे में सोच समझकर फैसला ले सकें। इसी क्रम में आज हम पहुंचे सीवान जिले की रामगढ़ पंचायत, जहां से बिमला देवी सरपंच प्रत्याशी हैं। बिमला देवी इलाके के बड़े समाजसेवी कमलेश नारायण सिंह की पत्नी हैं। कमलेश नारायण सिंह भले ही सरपंच ना हों, लेकिन पंचायत के ज़्यादातर झगड़े वाद विवाद के निपटारे के लिए लोग उन्हीं के पास आते हैं। कमलेश नारायण सिंह रामगढ़ पंचायत के पैक्स अध्यक्ष होने के साथ ही प्रखंड स्तर पर पैक्स अध्यक्षों की संस्था का भी नेतृत्व करते हैं। यहां बता दें कि कमलेश नारायण सिंह के पिता स्वर्गीय केशव प्रसाद सिंह वर्षों तक रामगढ़ पंचायत के मुखिया रहे। उनके कार्यकाल को लोग आज भी याद करते हैं। खासकर पर्यावरण के क्षेत्र में उनके कराए विकास कार्यों के चलते रामगढ़ पंचायत को प्रतिष्ठित पुरस्कार भी मिला। कमलेश नारायण सिंह कहते हैं कि अगर रामगढ़ पंचायत की जनता ने बिमला देवी को सरपंच बनाया तो पंचायत में न्याय के साथ विकास की नई गाथा लिखी जाएगी।
जिला सिवान के सिसवन प्रखंड के अंतर्गत आने वाला ग्राम पंचायत राज रामगढ़ से आप तस्वीर देख रहे हैं। भावी सरपंच प्रत्याशी के जो सहयोगी हैं, जो वर्तमान में रामगढ़ पंचायत में प्राथमिक कृषि साख समिति पैक्स की अध्यक्षता कर रहे हैं और पूरे जिला सिवान के सिसवन प्रखंड के तमाम पैक्स अध्यक्षों की अध्यक्षता भी कर रहे हैं कमलेश नारायण सिंह, जो काफ़ी अनुभवी और इस क्षेत्र के प्रतिष्ठित व्यक्तियों में इनका नाम आता है, क्योंकि इनके पिताजी भी काफ़ी लंबे समय तक मुखिया पद पर इस पंचायत रामगढ़ में सेवा कर चुके हैं। आपकी धर्मपत्नी चुनाव के मैदान में है।
हाँ।
जी, अगर जनता मौका दी और सरपंच पद पर सेवा करने का सौभाग्य मिला तो क्या आपका हार्दिक अभिलाषा है? जी, बोलते जाइए।
रामगढ़ पंचायत का कोई भी विवाद थाना और कचहरी नहीं जाने देंगे।
हाँ जी।
अपने प्रयास से पंचायत स्तर से उसको सुलटाने का प्रयास करेंगे।
जी।
आपके पंचायत में बहुत सारा मामला थाना और न्यायालय तक पहुंचा है, इस समस्या से जनता को कैसे आप निजात दिलाएंगे?
जो थाना और न्यायालय में पहुंचा है उसका भी यहाँ पर बैठा करके लोगों को आपस में सुलह कराएंगे।
जी। आपके पंचायत में बहुत सारे ऐसे मामले रहे हैं जिसमें कमलेश नारायण सिंह को जनता ने बुलाया और आपसे मध्यस्थता करा के हस्तक्षेप करा करके मामला का समाधान किया गया। तो सरपंच पद पर नहीं रहने के बावजूद भी इस तरह का सामाजिक कार्य आप करते रहे हैं, इसका भी लाभ मिलेगा क्या?
और पहले भी गांव के पंचायत के अस्सी प्रतिशत जो विवाद होता था उसका समाधान हम करते थे
हाँ जी।
और विवाद समाप्त होता था।
हाँ हाँ। रामगढ़ पंचायत में सरपंच पद पर चुनाव लड़ने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या है?
रामगढ़ गांव का विवाद थाना और कचहरी न जाए,
जी। अच्छा, जी।
अमन चैन से लोग रहें।
सरकार ने ग्राम कचहरी में अधिकार को बढ़ाया है और आपके धर्मपत्नी बिमला सिन्हा को अगर मौका मिला तो विकास के क्षेत्र में किसानों के लिए क्या आपकी उपलब्धि रहेगी?
हम्म, हम्म। यहाँ का जो भौगोलिक स्थिति है उसे भली भांति हम परिचित हैं, अवगत हैं। किसानों के खुशहाली के लिए बांध, खाड़, नाला, कलभट, जिस चीज़ की भी जहाँ आवश्यकता होगी सिंचाई के लिए व्यवस्था भी करेंगे।
जी। आपके पंचायत में फसलों का भी काफी नुकसान होते आया है, क्षतिपूर्ति मुआवजा कुछ यहाँ किसानों को मिला है कि नहीं?
वास्तविक किसानों को नहीं मिला है।
जी, वास्तविक किसानों को नहीं मिला है।
हाँ,
तो क्या कारण रहा कि अभी तक इससे लाभान्वित किसान नहीं हुए?
मिलता है, लेकिन जो वास्तविक किसान है जितना उनको मिलना चाहिए नहीं मिलता है, गलत लोगों के हाथ में ज़्यादा चला जाता है।
जी जी जी। इस तरह का मतलब मामले आ गए हैं बहुत सारे।
हाँ हाँ, बहुत से मामला ऐसे हैं।
जी जी। पंचायत की जनता से अपील क्या करेंगे चुनाव को लेकर के? जी
गांव गांव के विवाद का समाधान के लिए अधिक से अधिक संख्या में लोग हमको वोट दें, विजयी बनावें और अपने बुद्धि विवेक से जितना भी संभव होगा हम प्रयास करेंगे।
जी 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 जी। आपके पंचायत में बहुत सारे उम्मीदवार हैं जो अलग अलग तरह का दावा कर रहे हैं, लेकिन आप जो है बहुत साफ सुथरा बात बतला रहे हैं कि आप न्याय के साथ विकास के पक्षधर हैं और इसी मुद्दा पर चुनाव लड़ रहे हैं क्या?
मुख्य मुद्दा मेरा यही है।
जी जी। तो इसके अतिरिक्त कुछ मैंने बतलाना चाहेंगे जनता को, रामगढ़ की जनता जानना चाहती है।
रामगढ़ की पूरी जनता हमसे भली भांति अवगत है, मेरे प्रवृत्ति से, मेरे चरित्र से।
जी जी हम्म जी
रामगढ़ के लोगों को कुछ विशेष नहीं बतलाना है, रामगढ़ के लोग खुद मुझको जानते हैं।
जी। अच्छा, यहाँ कौन कौन से गांव हैं रामगढ़ पंचायत में, जरा इसका कुल नाम बताएं।
मुख्य हुआ रामगढ़, नगई, बिरती, पिपरा, मेहदार, निर्मल नगई, नगई खास,
जी। हम्म, जी। हाँ। जी। जी। ये तमाम गांव है।
तमाम गाँव।
जी। तो आप तस्वीरों के माध्यम से देख रहे हैं कि ये कमलेश नारायण सिंह जो सरपंच प्रत्याशी के सहयोगी हैं, ग्राम पंचायत राज रामगढ़ से अपने धर्मपत्नी बिमला देवी को चुनाव के मैदान में आशीर्वाद लेने के लिए उतार रहे हैं, यानी सरपंच प्रत्याशी के तौर पर इन्होंने घोषणा कर दिया है। अब चुनावी अभियान जोर पकड़ रहा है, इनका तूफानी दौरा तेज गति से आगे बढ़ रहा है। इन्होंने साफ तौर पर स्वीकार किया है कि लोकतंत्र में जनता मालिक है और जनता के आशीर्वाद से ही विजय का प्रमाण पत्र बिमला देवी को मिलेगा। और जब ग्राम कचहरी से सेवा करने का सौभाग्य मिलेगा तो ग्राम कचहरी में जो संवैधानिक न्यायिक व्यवस्था का मूल सिद्धांत है, धरातल पर उसको उतारने की भरपूर कोशिश की जाएगी। आपके पिताजी भी काफी लंबे समय तक यहाँ रामगढ़ में मुखिया रहे और उनका अपना एक बहुत क्षेत्र में इज्जत है, मान है, मर्यादा है, प्रतिष्ठा रहा है। किस तरह का मतलब उन्होंने कार्य किया था? जी।
उनके उनके समय में जितना विकास का काम हुआ है, जबकि धन का अभाव था उस समय, आज जितना पैसा मिलता है विकास के लिए उतना पैसा नहीं मिलता था।
हाँ हाँ। जी।
इसके बावजूद भी वो श्रमदान से
हाँ।
जितना काम कर दिए हैं उतना काम आज मुखिया लोग जो वर्तमान में मुखिया हैं या इसके पहले दो टर्म और लोग मुखिया हुए हैं, उतना काम नहीं कर पाए हैं।
हाँ। जी जी।
रामगढ़ गांव को उनके समय में एक पुरस्कार मिला था वानिकी में।
वानिकी में, हाँ।
जितना पेड़ उन्होंने लगाया इस पूरे ब्लॉक में कोई पेड़ नहीं लगाया है।
पर्यावरण के क्षेत्र में ना?
हाँ हाँ, बहुत बहुत बड़ा योगदान रहा है।
जी जी, बहुत बड़ा योगदान रहा है
उसमें पुरस्कार मिला एक लाख सतासी हज़ार रुपये का एक योजना पुरस्कार स्वरूप मिला था रामगढ़ को उस समय।
रामगढ़ को उस समय। जी जी।
ये आगे जो दरवाजे के सामने ये जो रोड जा रहा है, ये ये रोड पुरस्कार में मिला था रामगढ़ पंचायत को,
अच्छा अच्छा, शुभ नाम क्या था पिताजी का?
स्वर्गीय केशव प्रसाद सिंह।
बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक।